दोस्तो दन्यूस्पीक के यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और घंती का बटन दबाएं आईए आपको पेरियार के वो 15 विचार बताते हैं जिने सुनकर ब्रह्मन वादियों को मिर्चे लगती है दुनिया की सभी संगठित धर्मों से मुझे सक्थ नफरत है उन देवी देवताओं को नश्ट कर दो जो तुमें शुद्र कहें उन पुराणों और इतिहास को ध्वस्त कर दो जो उस देवताओं को शक्ती देता हो शास्त्र पुराण और उनमें दर्जदेवी देवताओं में मेरी कोई आस्था नहीं है क्योंकि वो सारे की सारे दोशी है मैं जनता से उन्हें जलाने और नश्ट करने की अपील करता हूँ मैंने सब कुछ किया मैंने सभी ब्राह्मन देवी देवताओं की मूर्तिया तोड़ डाली तस्वीरे भी जला दी लेकिन अगर फिर भी मेरी सभाओं में मेरे भाशन सुनने के लिए हजारों लोग इखटा होते हैं तो ये साफ है कि स्वाभिमान और बुद्धी का अनुबव होना जनता में जागरती का संदेश है ब्राह्मन हमें अंध्विस्वासी बनाने के लिए तयार करता है वो खुद आरामदा एक जीवन जी रखा है लेकिन तुम्हें अच्छूत केकर निंदा करता है मैं आपको सावधान करता हूँ कि उनका विश्वास मत करो ब्राह्मनों ने हमें शास्त्रों और पुरानों की साहता से गुलाम बनाया है अपनी स्थिती मजबूत करने के लिए उन्होंने मंदिर, ईश्वर और देवी देवताओं की रचना की सभी मनुष्य समान रूप से पैदा हुए है तो फिर अकेले ब्राह्मन उचा कैसे हो सकता है और बाकी लोग नीच कैसे हो सकते है आप अपनी मेनत की गाड़ी कमाई क्यों इन मंदिरों में लुटाते हो क्या कभी ब्राह्मनों ने इन मंदिरों, तालाबों या अन्य प्रोपकारी संस्थाओं के लिए एक रुपया भी दान दिया है हमारे देश को आजादी तब ही मिली समझनी चाहिए जब ग्रामीन लोग देवता, अधर्म, जाती और अन्विस्वास से चुटकारा पा जाएंगे आज विदेशी लोग दूसरे गरों पर संदेश और अंत्रिक सियान बीज रहे हैं और हम, हम ब्रामनों द्वारा श्राद में प्रलोक में बसे अपने पूर्वजों को चावल और खीर बेज रहे हैं क्या ये बुद्धिमानी है? इश्वर की सत्ता सुईकारने में किसी बुद्धिमत्ता की आवशक्ता नहीं बढ़ती लेकिन नास्तिक्ता के लिए बड़े साहास और दड़ विश्वास की जरूरत पड़ती है ये स्थती उनी के लिए संभव है जिनके पास तर्क और बुद्धि की शक्ती हो ब्रामनों के पैरों पर क्यों गिरना? क्या ये मंदिर है? क्या ये त्योहार है? नहीं, ये सब कुछ भी नहीं है हमें बुद्धिमान व्यक्ती की तरह व्यभार करना चाहिए ब्रामन देवी देवताओं को देखो एक देवता तो हाथ में भाला या त्रिशूल उठा कर खड़ा है दूसरा धनुषबान, अन्य दूसरे देवी देवता कोई गुर्ज, खंजर, ढ़ाल के साथ है ये सब क्यों है? एक देवता तो अपने उगली के उपर चारों तरफ चक्कर चलाता रहता है ये किसको मारने के लिए है? हम आज कल के समय में रह रहे हैं क्ये ये वर्तमान समय इन देवी देवताओं के लिए सही नहीं है? क्या वे अपने आपको आधुनिक हतियारों से लैस करने और धनुषबान की जगे, मशीन गन या बंदूग धारन क्यों नहीं करते? रत को छोड़ कर क्या क्रिशन टैंक पर सवार नहीं हो सकते? मैं पूछता हूँ कि जनता इस परमानू युग में इन देवी देवताओं के उपर विश्वास करते हुए क्यों नहीं शर्माती? दर्विड कड़गम आंदोलन का क्या मतलब है? इसका केवल एक ही निशाना है कि इस आर्ये ब्रहमन वादी और वरण व्यवस्था का अंध कर देना, जिसके कान समाज उँच और नीच जातियों में बाटा गया है। दर्विड कड़गम आंदोलन उन सभी शास्त्रों, पुराणों और देविदेयताओं में आस्ता नहीं रखता जो वरण तथा जाती व्यवस्था को जैसे का तैसा बनाए रखे हैं। पेरियार साहब की ये बात इस सुनकर ब्रहमन वादी जल भुन जाते हैं। पेरियार के इन महान विचारों को अपने साथियों के साथ साजा करें।